हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक एलपी, स्वागत है आपका Deepak Edtech में। तो दोस्तों, बहुत से लोग जब ALP का फॉर्म अप्लाई कर रहे थे तो फाइनल सबमिशन जब डाउनलोड कर रहे थे फॉर्म अप्लाई होने के बाद, तो उसमें उनका Photo और सिग्नेचर नहीं आ रहा था, तो उसमें पता नहीं चल रहा था क्या करें। तो देखिए, मेरा चाचा का लड़का है, उसके साथ भी ऐसा हुआ था। आज वो ऐसे ही लॉगिन करके चेक करने के लिए बस लॉगिन कर रहा था कि फॉर्म का स्टेटस क्या है, तो उसके फ्रंट पे आ गया फिर से Photo और सिग्नेचर अपडेट करने के लिए। तो फिर से Photo और सिग्नेचर अपडेट किया, उसके बाद सबमिट किया। उसके बाद दोबारा लॉगिन करके जब दोबारा फाइनल सबमिटर का जो पीडीएफ डाउनलोड किया तो उसमें उसका Photo और सिग्नेचर आ गया था। तो यदि आपको भी फॉर्म भरते समय ऐसा प्रॉब्लम आया था, आपके जो पीडीएफ डाउनलोड किए थे उसमें आपका Photo और सिग्नेचर नहीं शो कर रहा था, तो आप भी एक बार लॉगिन करके देखिए, आपके फ्रंट पे हो सकता है ऐसा आए Photo और सिग्नेचर अपडेट करने के लिए, तो आप ऐसा एक बार करके चेक करिए और फिर से फाइनल सबमिशन डाउनलोड करके देख लीजिएगा कि Photo सिग्नेचर आ रहा है कि नहीं।